Hello everyone, so आज हम देखेंगे Senior KG का Hop Skip and Jump का Bookset So इसमें total 11 books हमें मिले हैं school की तरफ से लेकिन आज हम इन में से poem की 2 books, story की 1 book, art and craft की book छोड़ के बागी के important books का detail में demo देख लेंगे तो पहले हम देखेंगे phonics की book So ये bookset अगर आपको मंगाना हैं तो आप Amazon से भी मंगा सकते हो हमें ये school की तरफ से ही मिला है Okay, so LKG के revision पहले थोड़ी सी हैं तो वो होने के बाद, देखें, simultaneously add-on हो रहा है syllabus अभी यहाँ देखें, blending words add-on हो गए हैं So blah, के regarding ये जो words से ये हमें कराके लेने होंगे जब ये complete आजाएगा तब हम club और फिर flow, ऐसे simultaneously एक के बाद एक कराके लेते जाएंगे बच्चों से वोक्षिक्स इसलिए बहुत important होती है अभी यहाँ पे देखें, सारे blending words है उन में से particularly ये picture कौन सा है ये identify करके उसका blending word बच्चों को नीचे circle करना है Okay, तो वो आ जाता है बच्चों को practice के बाद यहाँ पे भी same blending words लिखने थे अभी R आ गया है consonants के साथ blending ब्रेन, ब्रेड, क्राब, क्रेन ऐसे words इंट्रोड्यूस हो गये हैं अभी बच्चों को बिदे के च, श, ऐसे वाले sounds आ रहे हैं तो वो ending sound and beginning sounds दोनों तरफ का उनको वक्षिक्स अटाच्ट है same goes for F, F, V, TH, N, G, Q, okay ऐसे वाले sounds अभी उनको इंट्रोड्यूस हो रहे हैं और वो अच्छी बात है धीरे धीरे आप अगर notice को रहे हैं तो यहाँ पे दिखी लॉंग A sound अब तक हमने बच्चों को क्या सिखा था A says A अब क्या है A says A itself, okay सो उनके regarding words देखे, cake, plate, pronunciation कैसे हो रहा है वो बच्चों को ध्यान में रखना है साथ A sound के भी worksheets बच्चों से soft कराके लेने बहुत important है क्योंकि वो sound भी तो ही add-on हो रहा है, भूलना नहीं यह बच्चों को वो, okay उनके साथ ही साथ बाकी के वोवेल्स के भी एक-एक extra sound introduced हो चुका है Okay, now kids will learn how mixing of two vowels form a new word with its basic sound सो इसके regarding worksheets है यहां पे देखिए, सो देखिए धीरे-धीरे syllabus बढ़ता जा रहा है इसलिए न, revision होने भी बहुत ज़रूरी है, वोक्षिट जिखने जादा हम sort कराके लेंगे उतना ही बच्चों के लिए helpful है, C का हमने पहले सिखाया था, town, अब आ गया है C का sound, okay सेंटर, circus, sale, so उनके example देखिए, उनके words बच्चों को सिखाना बहुत ज़रूरी है, that's it, अभी next book है, handwriting book, तो यह कुछ नहीं बहुत easy है, जैसे pattern writing के practice हम में नर्सरी में कराई थी वैसे ही करानी है, और अगर आपके school की तरब से cursive handwriting का कुछ rule नहीं है, यह आपको यह book नहीं मिली है, तो आप सिर्फ यह वाली book, skip कर सकते हो, हमारी school की तरब से, मिली है यह book और cursive handwriting लेना, compulsory ऐसे बोला है, The next is numerous skills, तैने maths के regarding कुछ workshops इस book में आपको देखने को मिलेंगे, उसके साथ ही साथ concept पहले clear हो जाएंगी, तो आप देख रहे हो, कौन-कौन सी concept बच्चों को senior kg में है, यह 0, यह equal to concept, उनके साथ ही साथ बच्चों को worksheets attached है, काउंट and match, यह activity हम जितनी कराएंगे उतनी अच्छी है, नमबर निम की प्राक्टिस बिफोर, आफ्टर and बिट्विन, इनके worksheets ही यहाँ पर, अभी next है, greater than, count and match, नमबर निम्स बैसिकली 1 to 100 है, नमबर राइटिंग भी 1 to 100 है, बच्चों को senior kg में, यहाँ पर नमबर निम्स के regarding simple simple worksheets है, नमबर निम्स के जितनी वक्षेets हम लेंगे, उतना अच्छा है, और नमबर निम्स धीरे-धीरे, एक-एक-एक add-on करते जाये, please, एक दिल में, एक नमबर निम्स मत सिखाए, यह नहीं होता अलन बच्चों से वो लिखे आगई बैकवर्ड कांटिंग सो पहले 10 to 1 की बैकवर्ड की प्रैक्टिस लेंगे फिर बढ़ाते जाएंगे 20 to 1, 50 to 1 ऐसे 100 to 1 तक की बैकवर्ड and 1 to 100 सीरियल नमबर नेम्स ऐसे दोनों लिखना है बच्चों को नमबर नेम्स बिद नुमेरल्स बिग तू स्मॉल तू बिग दोनों ही कंसेप्ट इससे क्या आता है असेंडिंग और एंडिसेंडिंग और में बच्चों को हिल्प हो जाएगी बैसिकली अगर आप अच्छे से देखोगी है इस सिलाबस तो फरस्ट का जो बैस है वो बहुत परफेक्ट हो रहा है बच्चों का अभी आपको लग रहा होगा देखते वक्त यह बहुत हार्ड है लेकिन यह बच्चों को हार्ड नहीं होता इससे ना फर्स्ट टांडर का बैस बहुत अच्छे से हो जाता है skip counting tools के regarding skip counting के worksheets से अभी next is counting in files अभी addition start हो गई है तो पहले छोटे-छोटे small-small sum देंगे यह addition के and subtraction के regarding में और worksheets attach कर दूंगी या यही worksheets in detail में आपको बाद में दिखाऊंगी वीडियो के length में बढ़नी चाहिए exactly यह books होती क्या है वो आपको fast forward में दिखाने की कोशिश कर रही हो ओके introduction of Indian rupees उसके रिगार्डिंग भी वर्क्षिट से that's it now next is litrosis skill वी देखे लिट्रोसी skill में तैके नर्सरी एड एड एलकेजी के कुछ revise वाले वर्क्षिट से जिनके help से बच्चों का best अच्छा हो जाएगा word puzzle टी ओपी पी आई एन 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 एटी सो यह बच्चों ने खुद करना है पिच्चर देखे आगे spelling बच्चों ने खुद से लिखना है एन कब यूज करना है जिस word की शुरुवात वोविल से होती है वहाँ एन यूज करना है एन कब यूज करना है जिस word की शुरुवात consonant से होती है वहाँ ए यूज करना है इसलिए बच्चों को na consonant and vowels का basic difference पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अब यहाँ पे देखे position in arm यह fill in the blanks करना है बच्चों को picture देखके लिखना है in front of the tree behind the tree यहाँ पे देखे under the box inside यह positions आना बहुत ज़रूरी है इससे day to day life में बच्चों को बोलने में आसानी होती है अभी आप दीरे दीरे देखते जाए लिटरसी स्केल में कैसे अभी बच्चों को full sentence में answer लिखना है बच्चों का syllabus भास्ट होते जा रहा है इसलिए spelling learn कराने में हम बहुत अच्छे से focus रखेंगे अब यहाँ पे देखें what is Tom doing? Tom is reading a book यह सब बच्चों से लिखना ही expecting है इसलिए forcefully नहीं कराएंगे बच्चों को वक्त देंगे स्कूल में जितना हुआ है उसकी practice घर पे लेंगे ट्यूशन से नहीं कुछ होता इसे मुझे लगता है हमें खुद से ही सिखाना बहुत जरूरी है और बिना डाटे जितना सिखाओगे न उतना बच्चे आराम से सीख पाएंगे फोर्सफुली नहीं होता बच्चों से Days of the week अब यह है my third practice workbook इसमें basically क्या है Literacy skill, Numeracy skill and phonics इनहीं के regarding worksheets इसमें मिल जाएंगी सो यह मैंने पहले अच्छे से आपको सारी book का जो single single demo दिया था तो अच्छे से explain किया है तो इसमें कुछ explain करने लाइक वैसा है नहीं आप सिर्फ यह book अच्छे से देख लीजिए page to page, okay? इस एक काप प्यूच्छा नहीं अच्छोचो इसमें है जाए tut झाल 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 प्रस्ट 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 अभी नेम भी लिखने हैं बच्चों को इंट्रोड्यूस नहीं करना पहले क्या आता था शिर्फ बच्चों को आइंटिफाइ अभी उनके नेम भी लिखने हैं बच्चों को नीचे स्पेलिंग ओखे यह वार्ट हम यह कपड़े क्यों पहनते हैं हम रैंकोट क्यों पहनते हैं हम स्वेटर क्यों पहनते हैं तो वो बच्चों से एंसर आना इंपॉर्टन्ट है कॉम्प्यूटर के रिगार्डिंग नॉलिच एंड आट्स इत यह ही हिंदी की बुक टिम टिम लेवल थ्री यह हॉप स्कीप एंड जम्प के बुक सेट में अविलेबल नहीं होती अगर आपको पर्चेस करने है तो आप अलग से यह बुक पर्चेस कर सकते हो यह मैक मिलन पब्लिकेशन की ही है हमें तो यह स्कूल की तरफ से सारा बुक सेट मिल चुका था सो जो 11 बुक्स थे सो हॉप स्कीप एंड जम्प में 9 बुक्स आते हैं और हिंदी की राइमिंग की बुक एंड हिंदी की यह बुक अलग से आपको पर्चेस करने पड़ेगी हिंदी की अ से श्र अगर बच्चों को आपके अच्छे से आता है तो आपको आगे सिखाना है बच्चों को तू लेटर जब जोइंड होते हैं तो उनका रीडिंग कैसे होता है यानि उ की मात्रा वादे वर्ड की रिविजन अभी यहाँ देखें A की मातरा लगे तो कैसे वर्ड बन जाता है एसे ही सारे स्वरों की मातरा लगने के बाद वर्ड कैसे फॉर्म होता है वो अभी यहां पे सिखाएंगे E की मातरा देखे न दी न द ई E की मातरा लगी तो न दी हो गया करना है जैसे इंगलिश का था सेम वैसे ही हिंदी का कहीं पे भी लिखा है लेटर उसको रियारेंज करके लिखना है यह रान लिखा है उसके आगे एकी मात्रा अटाच करनी है बच्चों को कुछ सिंपल सिंपल स्टोरीज है हिंदी रीडिंग है इस साल इसलिए स्टोरीज में जितना हो चुका है उसी रीडिंग के रिगार्डिंग स्टोरीज आएगे तो यह बच्चों ने रीड करना चाहिए और बच्चे कर लेते हैं डरों मत की क्या क्या आ गया है उ की मात्रा हो गई ए की मात्रा अभी यह सारी एंड तक ऐसी हैं आहां की मात्रा तक उ की मात्रा ओ की मात्रा कोवा अम और अहां की मात्रा ओके सो आए होप मैंने जितना भी बुक सेट का डेमो दिखाने की कुशिश कि आप सभी को वो यूस्फुल लगा होगा प्लीज लाइक शेर अड़ सब्सक्राइब करना मत भुलिये थैंक यू